चलो आज हम लोग बनाने वाले हैं pork with black lentil. उसको Pork tarka भी बोलता है और bodo recipe उसको बोलता है oma sobai. इसको बोलता है ब्लैक दाल और black lentil in English, और बोडो में बोलता है इसको सोबाई, माटी का सोबाई। हम लोग ब्लैक लेंटिल को लेके पानी में देगा और उसको प्रेशर करेगा हम लोग। थोड़ा सा सॉल्ट दे देना क्योंकि सॉल्ट चाहिए उसको नरम होने के लिए। हम लोग प्रेशर कुकर आठ सीटी तक हम लोग प्रेशर देगा इसको, उसके बाद ही हम लोग ये मिक्स करेगा। तो यहाँ पे हम लोग प्रेशर दे रहा है, उसके लिए एटलीस्ट फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स चाहिएगा शायद प्रेशर करने के लिए। एट प्रेशर चाहिए, याद रखना। अगर एट प्रेशर नहीं दिया तो नरम नहीं होगा, वो जो सोबा है ब्लैक लेंटिल वो हार्ड होगा, इसलिए एट टाइम्स विसल चाहिए। यहाँ पे सिर्फ दो बार दिखा हुआ है वीडियो में, लेकिन एट टाइम्स चाहिए वो। और उसके बाद हो गया हम लोगों का ये। और उसके बाद हम लोग soda देगा इसमें, soda नहीं तो इसको khar बोलता है बोरो में। ये khar एक्चुअली एक चीज़ है, बनाना का जो स्टेम रहता है उसको हम लोग आग में जला के उसका पानी डाल के रस निकालता है, ऐसा टेक्निक है वो। हम लोग ये सोबाई मिक्स करेगा अच्छे से, ताकि सोबाई या ब्लैक लेंटिल अच्छे से गिल जाए और पीस पीस मतलब मिक्स हो जाए पानी के साथ, इसलिए। और उसके बाद हम लोगों को pork चाहिए। Pork हम लोग हाफ के जी लेगा इसको बनाने के लिए। ये pork एक्चुअली Turmeric से मतलब मिक्स किया हुआ है, Turmeric मतलब हल्दी के साथ मिक्स किया हुआ है। और उसके बाद हम लोग Chop onions लेगा और उसके बाद Chop chilli लेगा। चिली आपको जैसा लेना है आप लीजिए, हम यहाँ पे थोड़ा कम लिया है क्योंकि मेरा चिली पावरफुल है। आपको अगर ज़्यादा चिली चाहिए तो ज़्यादा पावर का दीजिए चिली। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे पैन लेगा, पैन, पैन में हम लोग यहाँ पे ऑयल देगा, ठीक है। ऑयल जैसे देना है दीजिए, लेकिन मैंने जो दिया है यहाँ पे ऑयल थोड़ा ही दिया है, ज़्यादा मत दीजिए क्योंकि अगर pork में ज़्यादा तेल है तो ज़्यादा ऑयल देने से ख़राब होता है। और यहाँ पे हम लोग नमक दिया हुआ है, नमक जितना चाहे आप दीजिए, ज़्यादा मत नमक देना वरना सोल्टी हो जाएगा। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा Turmeric दे रहा है। और उसके बाद जो तेल और जो नमक और जो Turmeric है वो पैन में अच्छे से गिल जाए। और हमने pork डाल दिया। हमने onion और चिली क्यों नहीं डाला, ताकि onion का जो होता है ना वो गिल ना जाए, इसलिए हम लोग बाद में डालते हैं onion और चिली। हम यहाँ पे फ्राई कर रहा है क्योंकि अच्छे से फ्राई करना चाहिए ताकि जो ऑयल का जो चीज़ है वो pork के साथ गिल जाए अच्छे से और मिक्स हो जाए, इसलिए हम लोग आगे पैन में तेल और सॉल्ट और Turmeric के साथ दिया हुआ है ताकि उसका जो फ्लेवर होता है, उसका जो गरम से किया हुआ है वो अच्छे से pork के अंदर घुस जाए, इसलिए हम लोग ये किया हुआ है। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे onion देगा।
Onion हम लोग धीरे से दे रहे हैं क्योंकि हमको onion जलाना नहीं है, इसलिए हम लोग पीछे दे रहे हैं, आगे तेल के साथ नहीं दे रहे हैं, वही रीज़न है। इसलिए बाद में देने के बाद ये onion जो है वो जल ना जाए जाए, क्योंकि अगर onion जल गया तो ख़राब होता है, इसलिए हम लोग बाद में ये दिया हुआ है onion और चिली, ताकि ये onion और चिली फ्राई करते करते इसका फ्लेवर जो है pork में वो घुस जाए, इसलिए हम लोग ऐसा किया हुआ है pork. और यहाँ पे जो देख रहा है ये Ginger garlic paste है विद जीरा, ये पिसा हुआ है Ginger garlic paste और जीरा के साथ, क्योंकि यही मेन इंग्रेडिएंट्स है Ginger garlic paste और जीरा, उसके बगैर अच्छे से taste नहीं होता है, इसलिए हम लोग ये Ginger garlic paste दिया और उसके बाद अच्छे से फ्राई किया। फ्राई करने का भी टेक्निक होता है, इसलिए हम ऐसा प्रोसीड्योर लिया हुआ है। अगर ज़्यादा onion जल गया तो ख़राब होता है, इसलिए हमने बाद में onion दिया हुआ है ताकि ना जले और onion का फ्लेवर pork में घुस जाए। धीरे धीरे फ्राई कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, like और शेयर करना मत भूलना। इस बार like एटलीस्ट हज़ार के ऊपर like होना चाहिए। Like कीजिए और ज़्यादातर मेरा चैनल शेयर कीजिए ताकि मैं ग्रो हो सकूँ आप लोगों के खातिर और अच्छा अच्छा recipe दे सकूँ आप लोगों को। और pork जो है ना, यहाँ पे जो देख रहे हैं, ये अच्छे से फ्राई होना चाहिए, गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। गोल्डन ब्राउन अगर नहीं हुआ तो pork अच्छे से पका नहीं, इसलिए धीरे धीरे पकाओ, गोल्डन ब्राउन करो। प्याज और onion आप देख रहे हैं गिल गया। और उसके बाद ही हम लोग जो khar और जो sobai होता है और प्लस जो उसका बनाया हम लोग मिक्सर, वो चीज़ हम लोग डालेगा। यहाँ पे हम लोग डाल ही दिया है, अच्छे से डालो। और उसके बाद ये हम लोग उबलते हुए पानी जो है, मतलब उबलते हुए sobai जो है हम लोग ये उबलने देगा अच्छे से एटलीस्ट पंद्रह बीस मिनट तक, ताकि उसका फ्लेवर जो sobai है अंदर से घुस जाए और pork tarka अच्छे से हो जाए। और जो bodo recipe जो है ये pork with sobai अच्छे से पक जाए, इसलिए हम लोग ये अच्छे से इसको उबलने देगा। हम लोग टोटली नहीं ढका हुआ है, अगर ढक दिया तो उसका जो बबल जो होता है, उसका जो फेना जो होता है वो निकल जाएगा, इसलिए थोड़ा सा ढक के हम लोग रखेगा। At least twenty to twenty minute से हम लोग बॉईल करेगा ताकि pork जो हो वो है जो फ्राई किया हुआ है वो सॉफ्ट हो जाए और taste में अच्छा हो जाए। ये जो recipe है बहुत टेस्टी है, आप घर में बना सकता है बिना दिक्कत के। ये pork tarka बोलता है और बोरो में oma sobai बोलता है, और उसके बाद इंग्लिश में जो बोलता है उसको pork with lentil बोलता है। ये bodo recipe का सबसे ओल्डेस्ट recipe है और बहुत टेस्टी है। आपको ये अच्छा लगेगा बनाने के बाद, आप घर में बैठे बैठे ही बना सकता है। हम लोग का ऑलमोस्ट रेडी हो गया ये recipe.
जो oma sobai है। और आप देख सकते हैं कितना टेस्टी हुआ और करी जैसा है और बहुत टेस्टी है। ये ट्रेडिशनल recipie है बोरो का, आपको अच्छा लगेगा अगर आप बोरो इलाके में आके खाएगा। तो ये हम लोग का recipie रेडी हो गया। तो ये tasty recipe है, आपको बहुत बहुत पसंद आएगा। और मेरे चैनल को प्लीज़ subscribe करना मत भूलिए और like और share करना मत भूलिए। हम वीडियो मंथली लाता रहेगा। एंजॉय कीजिए मेरा वीडियो, subscribe करना मत भूलना। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए।